तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। देखिए मेरे प्यारे भाइयों बहनों, जो jac board का एग्ज़ाम हुआ है झारखंड एकेडमिक काउंसिल का, ठीक है, इंग्लिश का, इंग्लिश कोर उसमें स्पेशली, और किसके लिए तो साइंस और commerce वालों के लिए एग्ज़ाम हुआ था। वैसे तो आर्ट्स commerce साइंस सबका सिलेबस सेम होता है, लेकिन जब एग्ज़ाम होता है तो आर्ट्स वाला का अलग होता है और commerce और साइंस का अलग होता है। तो आज हम लोग करने वाले हैं commerce एंड साइंस का क्वेश्चन जो कि पूछा गया था 2023 में, ठीक है। अब आइए देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा है class 12th english core और आपका पूर्णांक है 40। ये subjective टाइप का पेपर है, objective टाइप का पेपर हमने अपलोड कर दिया है, आप जा कर के देख सकते हैं कितने सही हैं कितने रॉन्ग है, ठीक है। और समय आपको डेढ़ घंटे दिए जाते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको क्वेश्चन के साथ ही बता दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे आता है सेक्शन ए और section B. Section A question number 1 से 7 तक है और देखते हैं तो इसमें पहला क्वेश्चन है, पूछा गया है कि इस पैसेज को पढ़िए, read the passage carefully and answer any 5 question, ठीक है, questions in not more than 30 word each. देखिए प्रत्येक आपको यहाँ पे 2 अंकों वाले 5 क्वेश्चन का आंसर ही करना है। इस पैसेज को पूरा का पूरा केयरफुली पढ़ना होगा। अगर आप इन फ्यूचर एग्जाम देने वाले हैं 23 के बाद 24 में, 25 में, 26 में, तो ये आपके लिए बेनिफिट करा सकता है, ठीक है। देखते हैं यार मेरा बैटरी भी डाउन हो गया। तो यहाँ पे 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं पैसेज को लेकर के, आपको पढ़ना है, इसका आंसर करना है, क्योंकि इसी तो objective है नहीं कि मैं अब, अब मार मार के बता दूंगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि what kind of feet and claw do the bird have, ठीक है। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर 2 है, 3 है, 7 क्वेश्चन है टोटल। इन सभी को किसी 5 को ही आपको बनाना है एंड दो दो मार्क्स का है, तो इसका आंसर आपको 30 शब्दों से ज़्यादा नहीं देना है, ठीक है। मोर देन 30 वर्ड काफ़ी है। आगे देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर 8 और 9, इसमें आपको क्या बोला गया है, तो इसमें बोला गया है कि read the passage carefully and answer the following. तो 10 नंबर तो उधर हो गया। अब देखते हैं तो इधर आपको जो है यहाँ पे पहला है आपका 5 मार्क्स का, इसका आंसर करना है, 5 मार्क्स के क्वेश्चन का आंसर करना है लगभग 100 शब्दों में, ठीक है। और 3 मार्क्स का जो क्वेश्चन है इसका आंसर करना है आपको 50 शब्दों में। तो पहला पूछा गया है यहाँ पे 5 मार्क्स का क्वेश्चन नंबर 8 में कि on the basis of your reading, जब पैसेज को आप पढ़ लेते हैं तो उसके बाद reading of the above passage make note on it in points only using abbreviation wherever necessary, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 9 में बोला गया है कि write a summary of the passage in about 40 to 50 word, ठीक है, 40 से 50 शब्दों में इस पैसेज का समरी लिखिए।
तो पंद्रह मार्क्स तो सॉरी अठारह, पाँच तीन आठ मार्क्स और ऊपर दस मार्क्स, यानी कि टोटल अभी आपने अठारह मार्क्स का क्वेश्चन कर लिया। अब आता है ग्रुप बी, ठीक है। ग्रुप ए था अठारह मार्क्स का, यानी कि ग्रुप बी होगा अब आपका बाईस मार्क्स का, ठीक है। और ये आपकी बुक से है। तो देखते हैं, सबसे पहले तो इसमें तीन मार्क्स का एक एक क्वेश्चन बनाना है, अथवा में दिया गया है और में दो में से किसी एक को बनाना है। तो answer the following in more than fifty words, पचास शब्दों से अधिक नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें पूछा गया है कि यू आर नारायण या जो भी अपना नाम रख सकते हैं, नारायण या फिर नामत्रा, ठीक है। The cultural secretary of Marwari plus two high school Ranchi. फिर बोला गया है कि आप Marwari plus two high school Ranchi के कल्चरल यानी कि सांस्कृतिक सचिव हैं। Write a suitable notice for your school notice board requesting name of the students for participation in a cultural programme to be organised by your school, ठीक है। तो पार्टिसिपेट होने के लिए आपको एक नोटिस बोर्ड में नोटिस लिखना है। आगे देखते हैं, अगर आप इसको नहीं बनाते हैं तो आपको और में दिया गया है कि यू आर सोहन या फिर सुमन, जो भी हैं, सॉरी सोनम या सुमन, और स्टूडेंट मतलब बॉयज़ भी हैं तो बॉयज़ ऊपर वाला लिख सकते हैं, गर्ल्स नीचे वाले लिख सकते हैं। ऐसा कोई नहीं कि रिक्वायर कि आप ऊपर वाला ही लिखें, दोनों लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक अनुमान के अनुसार बता रहा हूँ। यू आर सोनम और सुमन student of class twelfth yesterday during lunch break you misplayed your notebook, ठीक है। आपने अपना नोटबुक लंच के दौरान खो दिया या फिर खो गया, जो भी हुआ, लेकिन अब आप क्या करेंगे तो you went to get it, आप इसे फिर से पाना चाहेंगे, ठीक है, get it back. Write a notice for your school notice board, तो आप अपने नोटिस बोर्ड में उसके लिए एक नोटिस लिखना है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, और इलेवन से लेकर के थर्टीन तक किन्हीं दो ही प्रश्नों के आपको आंसर करने हैं। फाइव मार्क्स के दो क्वेश्चन हैं, ठीक है, फाइव इंटू टू यानी कि पाँच अंकों वाले दो क्वेश्चन, एंड इसका आंसर कीजिएगा लगभग एक सौ शब्दों में, यहाँ पे इन्होंने बोल दिया है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें पूछा गया है कि वर्ल्ड इन्वायरमेंटल डे, ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस हम लोग कब मनाते हैं? पाँच जून को। तो world environmental day was celebrate in your school on fifth June, write a report to be publish in your school magazine. You are Shyam, ठीक है, या फिर श्यामली ऑफ class twelfth, ठीक है, जो भी है आप अपना नाम यहाँ पे यूज मत कर दीजिएगा, जो नाम दिया है दो में से किसी एक को ही आपको लिखना है। फिर देखते हैं ट्वेल्व नंबर, तो इसमें पूछा गया है कि write a letter to your editor of the Telegraph Ranchi. फिर बोला गया है कि कंप्लेनिंग, इसको कंप्लेन करना है, complaining about the poor construction of road, यानी कि रोड की आपने अच्छी से बनवाया नहीं है जी, ठीक है। तो पीडब्ल्यूडी लोग कहाँ रोड को अच्छा से बनाते हैं यार, गड्ढा और यहाँ पे रोड में कुछ पता ही नहीं चलता है। मतलब शहर वगैरह को छोड़ दीजिएगा तो विलेज वगैरह में तो कुछ भी पता नहीं चलता है। The poor construction of roads sign as Kavita या Kirti of house number 45, ठीक है, आनंद विहार रांची। तो क्वेश्चन नंबर 12 था। अब आता है क्वेश्चन नंबर 13। ये सभी आपके 5 मार्क्स वाले हैं। इसमें करना है कि write a article for a newspaper on the international yoga day, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस। You are Mohan या फिर मेनका। तो ये ग्यारह, बारह, तेरह, इन तीन में से केवल दो ही को आपको बनाना है, ठीक है, जो अच्छा लगे आपको दो ही बनाइए। आगे देखते हैं तो सेक्शन सी आता है। अब सेक्शन सी इसमें देखते हैं तो इसमें आपको 14 से 18 तक क्वेश्चन के आंसर करने हैं और यहाँ पे 14 से 18 तक 9 मार्क्स के क्वेश्चन के आंसर करने हैं, ठीक है। और मतलब कि आपको किन्हीं तीन प्रश्नों का ही आंसर करना है। Answer any three of the following in more than thirty five word, ठीक है। तीन तीन मार्क्स के तीन क्वेश्चन का आंसर करना है, 35 वर्ड से ज़्यादा नहीं लिखना है। यानी कि अगर आप एग्जाम दे रहे हैं ना, अच्छा से अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो मुझे लगता है कि एक घंटे में आप पेपर कंप्लीट कर लीजिएगा। आगे देखते हैं तो पूछा गया है कि what was French expected to be prepared with for school that day, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं तो इसमें पूछा गया है कि what was on sale on the road side stand. Next देखते हैं सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, तो इसमें पूछा गया है कि who was राजकुमार शुक्ला, ठीक है, शुक्ला, अरे जी मिर्जापुर वाला शुक्ला बोल रहा है क्या, <laughs> ठीक है, आप लोगों ने तो मिर्जापुर अभी नहीं देखा होगा और देख भी लिया है तो फिर तो आप डेंजर आदमी है यार। Who was Rajkumar Shukla, why is he describe as being resolute. And question number 17 है, इसमें पूछा गया है कि who is mister Lamb, why does he have a tin leg. And question number 18 जो कि इस क्वेश्चन का अंतिम क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि how much money did the old crofter has in his pouch. And फिर पूछा गया है कि how did he earn that, तो वह इसको कैसे प्राप्त किया। तो बस इतने क्वेश्चन हैं और बहुत इजी इजी हैं अगर आपने पढ़ा है तो।
और नहीं पढ़ा है फिर भी मतलब पढ़ा तो कुछ तो होगा ना, अगर पंद्रह दिन भी पढ़े होंगे तो डेफिनेटली आप इजीली एग्ज़ाम को अच्छे मार्क्स से पास करेंगे, बस आप ईमानदारी से पढ़ाई किए होने चाहिए, पंद्रह दिन भी काफ़ी है, ठीक है। तो बस ये था क्वेश्चन एंड इसका PDF का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप एग्ज़ाम देने वाले हैं तो मैं चाहूँगा कि आप डेढ़ घंटा बैठ के घर में ही सोच लीजिए कि एग्ज़ाम हो रहा है, उसी तरह से एग्ज़ाम दे लीजिए, ठीक है। और इसका PDF का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपका कोई दोस्त आपके साथ पढ़ाई कर रहा हो तो उन वीडियो को शेयर कीजिएगा। और यहाँ पे जितने भी Question Paper हैं आपके class 12th के, वो सभी आपको यहाँ पे मिल जाएगा हमारे चैनल पर, ठीक है। तो नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Thank you.